नमस्कार, स्वागत है आप सभी का द Economist में। तो चलिए आज के लेक्चर की शुरुआत करते हैं। तो आज हम चर्चा करने जा रहे हैं features of Indian Council Act 1909 के बारे में। तो तीन इंडियन काउंसिल एक्ट ब्रिटिशर्स ने बनाए थे और उसमें से ये लास्ट वाला है और इसको मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के नाम से भी जाना जाता है। तो मॉर्ले और मिंटो कौन थे? सो लॉर्ड मॉर्ले थे S S F I. So S S F I एक ऑफिस था जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 के तहत बनाया गया था भारत में। सो इसका पूरा नाम है secretary of state for India. और इसके अलावा जो दूसरा ऑफिस था जो ज़्यादातर चर्चा में रहता है वो है वाइसराय ऑफ इंडिया, और लॉर्ड मिंटो उस समय भारत के वाइसराय थे। ओके, तो इन दोनों का नाम मिलकर इस रिफॉर्म को मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म भी कहा जाता है। ओके, सो इसके अलावा और क्या किया गया इस एक्ट के तहत? इस एक्ट में जो भी खामियां थी अठारह सौ बानवे वाले एक्ट में तो उसको दूर किया गया और साइज बढ़ाया गया सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल और जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल्स थी उनका। इसके अलावा जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में जो मेंबर्स थे उनकी गिनती 16 से बढ़ाकर 60 कर दी गई। ध्यान रखिएगा, 16 से बढ़ाकर 60 कर दी गई गिनती सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में, ना कि प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में। और कौन से एक्ट के तहत? इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 के तहत। और जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल्स थे वहां पर भी जो मेंबर्स थे अब यूनिफॉर्म नहीं थे। ओके, एक ही मायने में नहीं थे सभी। कहने का मतलब कि गिनती अलग-अलग प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में अलग-अलग गिनती अब होनी शुरू हो गई थी मेंबर्स की। तो ऐसे आगे बात कर रहे हैं, जो ऑफिशियल मेजोरिटी थी सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में वो अंग्रेजों ने अपनी ही बनाकर रखी। ऐसा नहीं किया कि इंडियंस की पार्टिसिपेशन उनके मेंबर्स ज़्यादा बढ़ा दिए और अपने आप को माइनॉरिटी में ले गए। तो उन्होंने अपनी मेजोरिटी में, अपनी मेजोरिटी ब्रिटिशर्स ने काउंसिल में बनाकर रखी। और जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल्स थी वहां पर जो थी नॉन ऑफिशियल मेजोरिटी को अलाउ कर दिया। सो ध्यान रखिए, जो स्टेट्स वाली काउंसिल्स थी, लेजिस्लेटिव काउंसिल जहां पर बिल आते थे, डिस्कशन होती थी, वहां पर जो नॉन ऑफिशियल मेजोरिटी थी, जो इंडियंस की पार्टिसिपेशन थी, उनको अलाउ कर दिया गया कि आप वहां पर जो है मेजोरिटी में आ सकते हो। ओके, सो ये एक इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान रखिए। इसके अलावा जो मेंबर्स थे उनको अलाउ किया गया कि क्वेश्चंस वो कर सकते हैं, रेजोल्यूशन पास कर सकते हैं बजट के ऊपर। ये पहली बार हुआ था। पहले जो एक्ट थे उसमें सिर्फ ऐसा ही था कि क्वेश्चन कर सकते हो बजट के ऊपर, क्वेश्चन का राइट मिला था। अब रेजोल्यूशन मूव कर सकते हो बजट के ऊपर। ओके, तो क्वेश्चन तो पूछ ही सकते हो। इसके अलावा फर्स्ट टाइम हुआ था कि एक जो है कि जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल्स थी vice of viceroy of India की और जो गवर्नर ऑफ प्रोविंसेस की एग्जीक्यूटिव काउंसिल्स थी, सो इनको यहाँ पर पहली बार कहा गया कि जो इंडियंस है उनको यहाँ पर एसोसिएशन, मतलब उनको भी साथ में हम लेकर चलेंगे जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल है वहां पर।
ओके, यहाँ पर एग्जीक्यूटिव काउंसिल की बात हो रही है, लेजिस्लेटिव काउंसिल की बात नहीं हो रही है। ओके, तो पहली बार executive council, viceroy of India को भी एग्जीक्यूटिव काउंसिल और जो प्रोविंसेस के गवर्नर्स थे उनकी जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी वहाँ पर भी इंडिया इंडियंस को यहाँ पर उनको साथ में लेकर चलना शुरू कर दिया ब्रिटिशर्स ने। सो ये Indian Council Act 1909 के तहत हुआ। और सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा जी ये पहले इंडियन थे जिन्होंने वाइसराय ऑफ इंडिया की एग्जीक्यूटिव काउंसिल को ज्वाइन किया। उनको वहाँ as a law member appoint किया गया था। सो सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा जी ये पहले इंडियन थे जिन्होंने वाइसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल को ज्वाइन किया था। ये लेजिस्लेटिव क्या है, एग्जीक्यूटिव क्या है, जुडिशरी क्या है, इस तीनों के बारे में आगे डिटेल में चर्चा करेंगे हम। ओके, लेकिन इन तीनों को अब दोनों को अलग अलग करके चल रहे हैं। लेजिस्लेशन अलग है जहां पर लॉ बन रहे हैं, एग्जीक्यूशन अलग है जहां पर वो लॉ इंप्लीमेंट हो रहे हैं। ओके, तो एग्जीक्यूटिव्स का काम होता है लॉज को इंप्लीमेंट करना। तो भारत में ऐसा होता है कि लेजिस्लेशन और एग्जीक्यूशन दोनों एक ही बंदा काम कर रहा है, जो मिनिस्टर बनाए हुए हमने वो वो लोग, ओके, जो सेंटर में मिनिस्टर हैं, जो स्टेट में मिनिस्टर्स हैं, लेजिस्लेटर भी वही हैं, एग्जीक्यूटिव भी वही हैं। अमेरिका में थोड़ा अलग है, वहाँ वहाँ पर लेजिस्लेटर अलग हैं, एग्जीक्यूटिव्स की अलग से टीम है जो सिर्फ और सिर्फ उस लॉ को एग्जीक्यूट इंप्लीमेंट करने का काम करती है। ये थोड़ा फर्क रह, रह जाता है अमेरिका में और इंडिया में। तो शुरुआत जो भारत में अभी भी काम चल रहा है, इसकी शुरुआत यहाँ से हो रही थी। ओके, अभी यहाँ पर एग्जीक्यूटिव काउंसिल अलग थी और लेजिस्लेटिव काउंसिल अलग थी। तो आगे बात कर रहे हैं, एक सेपरेट इलेक्टोरेट मुस्लिम्स के लिए यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया। सेपरेट इलेक्टोरेट का मतलब है कि मुस्लिम्स जो है अपना प्रतिनिधि खुद चुनेंगे वोट डालकर, वहां पर कोई और कम्युनिटी का बंदा वोट नहीं करेगा। कहने का मतलब मुस्लिम्स अपना प्रतिनिधि चुनकर भेजेंगे आगे कि हम इस बंदे को अपने एग्जीक्यूटिव काउंसिल में एज ए मेंबर बनाकर भेज रहे हैं, इस बंदे को लेजिस्लेटिव काउंसिल में भेज रहे हैं अपनी तरफ से इलेक्शन करके खुद ही। ओके, तो ये सेपरेट इलेक्टोरेट सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम्स के लिए आया था 1909 में। बाद के जब एक्ट आए थे तब इनको और एक्सपेंड कर दिया गया था, उसको बाद में चर्चा करेंगे। और लॉर्ड मिंटो को ही यहाँ पर फादर ऑफ कम्युनल इलेक्टोरेट बोला जाता है कि कम्युनिटी के हिसाब से, रिलीजन के हिसाब से आपने जो है इलेक्शन दे दिया कि आप अपनी कम्युनिटी का बंदा चुनो, आप अपने रिलीजन का बंदा चुनो। ओके, तो इसको जो इसका जो फादर है लॉर्ड मिंटो को बोला जाता है। लॉर्ड मिंटो कौन थे? Viceroy of India. Okay, viceroy of India थे उस समय। इसके अलावा सेपरेटली रिप्रेजेंटेशन दी, जो प्रेसिडेंसी की कॉरपोरेशंस थी, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस थी, प्रेसिडेंसीज अलग अलग थी, जैसे बॉम्बे प्रेसिडेंसी थी, मद्रास प्रेसिडेंसी थी। ओके, इसी तरह से अलग अलग प्रेसिडेंसीज अंग्रेजों की थी जहां पर इनका रूल था, गवर्नर्स वहां पर काम कर रहे थे। तो वहां पर भी एक सेपरेट रिप्रेजेंटेशन उनको दी गई। जो चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स थे वहां पर भी, यूनिवर्सिटीज थी, जमींदार थी, यहाँ पर भी सब जगह यहाँ पर इन्होंने इलेक्टोरेट घुसेड़ दिया। ओके, तो ये ओवरऑल यहाँ पर सिनेरियो था जो फीचर्स थे Indian Council Act 1909 के बारे में। तो यहाँ पर फिलहाल इतनी ही हम चर्चा करेंगे। I hope आपको लेक्चर अच्छा लगा है। अगर लेक्चर अच्छा लगा है तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत शुक्रिया।